नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों, आज हम स्विच और Gee Tipe Heater Aliment का कनेक्शन सही तरीके से कैसे करना है, आज के वीडियो में हम पूरी जानकारी देने वाले हैं। जो कि इसका पहले वाला जो स्विच का कनेक्शन किया हुआ था, गलत तरीके से किया हुआ था, शॉर्ट कर रहा था। तो आज मैंने इसी की वजह से सोचा कि एक वीडियो इसका अपलोड करना चाहिए, बनाना चाहिए। तो आज इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं। देख रहे हैं इस पर चार लिखा हुआ है, एक दो तीन चार, इस तरह से करके चार लिखा हुआ है, लेकिन निकला हुआ है तीन पॉइंट। उसी हिसाब से जो कॉयल है, एलिमेंट है, एलिमेंट में भी उसी तरह से है, एक दो वापस में कनेक्ट है और उसके बाद में तीन और चार, इस तरीके से है। तो इसमें हम तीन वायर निकाल लेंगे। इसमें कौन सा वायर निकालना है, कभी भी इसमें यूज करें तो ग्लास वायर यूज करें। तो दोनों पिन जो आपस में कनेक्ट है तो उसमें रेड निकाले हैं, उसके बाद में ब्लैक ब्लैक करके निकाले हैं। तो इसका कनेक्शन कैसे करना है, तो जो रेड वाला निकाले हैं, दोनों पिन वापस में जो कनेक्ट है उसको क्या करेंगे, हम दो नंबर पिन पर इसका कनेक्शन कर देंगे। तो चलिए यहाँ पर दो नंबर पिन पर कनेक्शन कर दिए। उसके बाद में जो बीच वाला पॉइंट है उसको हम तीन नंबर पिन से कनेक्शन करेंगे। तो इस हिसाब से इसका कनेक्शन किया जाता है। उसके बाद में जो लास्ट वाला वायर बच रहा है, जो लास्ट वाला पिन बच रहा है, उसको हम चार नंबर पर कनेक्शन कर देंगे। चार नंबर पिन से कनेक्शन कर देना है। और इसको हम चेक करके दिखाएंगे सीरीज लैंप के मदद से। तो सीरीज लैंप में चेक करने से पता चल जाता है, जो बल्ब होता है एक नंबर पॉइंट पर पूरा तेज जलेगा, दो नंबर पर हल्का डाउन जलेगा और तीन नंबर पर उससे भी थोड़ा सा डाउन जलना चाहिए बल्ब को। तो उसी हिसाब से मैंने चलिए ये रोटरी स्विच जो है इसको बॉडी में हम इसको पहले फिट कर लेते हैं। तो यहाँ पर इस स्विच को बॉडी में फिट कर दिया। उसके बाद में जो न्यूट्रल फेज मेन सप्लाई निकल रहा है तो हम उसको क्या करेंगे, इसमें एक दो स्लीविंग लगा देंगे। पहले दो नंबर लगाएंगे, उसके बाद में तीन नंबर लगाएंगे, उसके बाद में चार नंबर भी लगा सकते हैं। इस तरह से इसमें स्लीविंग लगा देना है ताकि हीटिंग की वजह से कभी भी ये ख़राब होने वाला चीज़ नहीं है। ग्लास वायर जो है कभी ख़राब नहीं होता है। तो यहाँ पर दोनों वायर को क्या करेंगे हम, यहाँ पे एडजस्ट करना पड़ेगा ताकि बाहर से वायर खींचने पर भी नहीं खिंचा सके। तो उसके लिए यहाँ पर एक पत्ती ले लेना है और यहाँ होल दिया रहता है, तो यहाँ पर इसको दोनों वायर को यहाँ पर फिट कर देना है। चलिए फिट कर दिए। उसके बाद में दोनों वायर को छीलकर इसमें हम सीरीज सप्लाई देकर चेक करके दिखाएंगे कि किस तरह से ये काम करता है।
तो दोस्तों, आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप यदि मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर ले, लाइक नहीं किए तो लाइक कर दे। और इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक्स से जुड़ी कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो यहाँ पर सबसे पहले क्या करना है, सीरीज बोर्ड में लगाकर इसमें सबसे पहले बॉडी चेक कर लेंगे, बॉडी में कहीं करंट तो नहीं बन रहा है। तो सबसे पहले यहाँ पर चेक कर लेते, देख रहे हैं सप्लाई आ चुका है, सीरीज बल्ब जल रहा है। उसके बाद में बॉडी में एक वायर को टच करके देख लेंगे, कहीं पर भी करंट नहीं बनना चाहिए। तो चलिए यहाँ पर वायर को इस तरह से जोड़कर और चेक करके दिखा देते हैं। यहाँ देख रहे हैं बल्ब तेज जल रहा था, थोड़ा सा डाउन जल रहा है। उसके बाद में घुमाएंगे थोड़ा सा और डाउन जलेगा। इस तरह से काम करना चाहिए। तो दोस्तों, कैसी लगी वीडियो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलते हैं दोस्तों।